आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello students, let's solve the given problem. The deposit of cash under reserve ratio, cash reserve ratio requirement with the RBI is. So these are the given op four options. पहला ऑप्शन है contributory requirement, दूसरा ऑप्शन है discretionary requirement, तीसरा ऑप्शन है मैंडेटरी रिक्वायरमेंट और चौथा ऑप्शन है वॉलेंट्री रिक्वायरमेंट। तो हमें इसका सही आंसर देखना है कि इसका सही आंसर क्या होगा। उसके पहले हम सीआरआर को समझ लेते हैं कि सीआरआर क्या होता है। तो सीआरआर एक अमाउंट होता है जो कमर्शियल बैंक्स के द्वारा किसके पास रखा जाता है, आरबीआई के पास रखा जाता है और वो अमाउंट या वो प्रतिशत आरबीआई डिसाइड करती है कि उसको कितने प्रतिशत अमाउंट कमर्शियल बैंक से अपने पास एज अ सीआरआर रखवाना है। और ये जो सीआरआर होता है वो आरबीआई के पास कमर्शियल बैंक्स के किस अकाउंट में होता है, तो वो होता है करंट अकाउंट में, करंट अकाउंट में, ठीक है। तो हम देखते हैं कि इसका सही आंसर क्या है। तो इसका सही आंसर है मैंडेटरी रिक्वायरमेंट। क्यों मैंडेटरी रिक्वायरमेंट है? क्योंकि आरबीआई ने ये फिक्स ही कर रखा है कि आपको कुछ प्रतिशत या कुछ अनुपात में जो अमाउंट होता है वो किसके पास, आरबीआई के पास रखना ही पड़ेगा। अगर मान लो हाफ के बारे में बात करें तो हाफ रेशो के बारे में बात करें तो हाफ रेशो होगा, या कुछ प्रतिशत के बारे में बात करें तो या तो पाँच प्रतिशत के एग्जाम्पल ले सकते हैं या हम दस प्रतिशत का एग्जाम्पल ले सकते हैं। तो ये जो आरबीआई है उसने मैंडेटरी करके रखा है कि आपको ये इतना अमाउंट या इतना परसेंटेज ऑफ अमाउंट हमारे पास फिक्स करके रखना ही पड़ेगा। अगर हम दूसरे ऑप्शंस के बारे में बात करें तो हम देखते हैं कि जो कॉन्ट्रीब्यूटरी रिक्वायरमेंट होता है वहाँ दो लोग काम करते हैं। एक होता है एम्प्लॉई, एक होता है एम्प्लॉई सॉरी एम्प्लॉई और एक होता है एम्प्लॉयर, एम्प्लॉयर। तो ये दो लोग जो होते हैं वो क्या करते हैं, यहाँ पर स्पेशल रोल देखते हैं। जैसे एम्प्लॉय क्या होता है, पहले एम्प्लॉय कुछ अमाउंट किसके पास जमा करेगा किसी भी चीज़ में, और जो बाकी बचा हुआ अमाउंट होगा वो कौन जमा करेगा, एम्प्लॉयर होगा। मतलब यहाँ पर किसका काम हो गया है, कंट्रीब्यूशन का काम हो गया है, कंट्रीब्यूशन का काम हो गया है, इसलिए इसको कंट्रीब्यूटरी रिक्वायरमेंट कहते हैं। अगर हम डिस्क्रिशनरी रिक्वायरमेंट के बारे में बात करें तो यहाँ पर क्या होता है कि यहाँ पर किसी भी प्रकार का रूल नहीं होता है। अगर आपको कुछ पैसे जमा करना है या कोई चीज़ करनी है, मान लो कोई चीज़ करनी है आपको या थिंग्स हैं, तो उसके लिए आपके पास रूल नहीं होना चाहिए या रूल नहीं होते हैं कि आपको ये करना ही पड़ेगा। ये आपके लिए ऑप्शंस का काम करता है कि अगर आपको करना है तो ठीक है, अगर नहीं करना है तो ठीक है।
अगर हम चौथे ऑप्शन के बारे में बात करें जो कि वॉलेंट्री रिक्वायरमेंट है, तो यहाँ पर क्या होता है, brought about by free choice होता है। मतलब आपके पास फ्री चॉइस होती है किसी भी चीज़ के लिए, आपके पास फ्री चॉइस होती है कि आपको ये काम करना है या नहीं करना है, मतलब आप किसी भी रूल में बंधे हुए नहीं होते हो। तो अगर आप डिस्क्रिशनरी को देखोगे और वॉलेंट्री को देखोगे तो ये लगभग दोनों सेम ही है, जहाँ पर आपको रूल्स या रेगुलेशंस नहीं होते हैं, मतलब आपके पास चॉइस होती है कि आप क्या करना चाहते हो। So that's for that's all for today. Thank you so much.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।